परजय हलो बच्चों, हम चिड़िया घर में हैं, यहां बहुत सारे जानवर हैं, बड़ा सा मोटा हाथी, लंबी गर्दन और चित्तीदार खाल वाला जिराफ, बड़ा सा भूरा भालू जरा इन्हें फिर से देखो, इन में से सबसे लंबा कौन है? हाँ, सही कहा, सबसे लंबा है जिराफ आज हम चीजों की तुलना करना सीखेंगे आओ सीखें चीजों की तुलना करना बड़ा, छोटा, पतला, मोटा, भारी और हलका जैसे शब्दों को चीजों के साथ जोड़ना चोटा या बड़ा हम यहां दो बॉक्स देख रहे हैं, लेकिन ये अलग-अलग आकार के हैं जब दो चीजें समान आकार की नहीं होती, तो हम उनकी तुलना करते हैं जो चीज कम बड़ी होती है, उसके लिए छोटा शब्द और जो उससे बड़ी होती है, उसके लिए बड़ा शब्द इस्तिमाल करते हैं बाल्टी A, बाल्टी B से छोटी है सबसे बड़ा या सबसे छोटा याद रहे, तो ता लाल मिर्चे खाता है मिर्चें छोटी भी होती है और बड़ी भी होती है इन तीन मिर्चों में से पहली सबसे लंबी है और तीसरी सबसे छोटी है पतला या मोटा कुछ चीजें पतली होती है और कुछ मोटी होती है बाई तरफ दी गई किताब पतली है, दाई तरफ दी गई किताब मोटी है सबसे मोटा या सबसे पतला तीन से ज्यादा चीजों की मोटाई की तुलना करने के लिए हम सबसे मोटे और सबसे पतले शब्दों का इस्तेमाल करते हैं पहली छड़ी सबसे मोटी है तीसरी छड़ी सबसे पतली है भारी या हलका जिन चीजों को उठाना मुश्किल होता है, वो भारी होती है और जिन चीजों को आसानी से उठाया जा सकता है, वो हलकी होती है बाई तरफ वाला सिलिंडर भारी है और दाई तरफ वाला पत्थर हलका है लंबा या छोटा कुछ पेड लंबे और कुछ छोटे होते हैं जिराफ लंबा होता है, चूहा छोटा होता है चीजों को मापना चीजों को अलग-अलग तरीके से मापा जा सकता है आप उन्हें अपने हाथों की चोड़ाई के हिसाब से माप सकते हैं आप इसके लिए अपने हाथों का इस्तेमाल कर सकते हैं आप तो मापने के लिए अपने कदमों का भी प्रयोग कर सकते हैं आप दूरी मापने के लिए अपने पैरों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं लंबाई को मापने के लिए इन सब चीजों का प्रयोग किया जा सकता है